नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण भारती का पाठ दो, जिसके अंतर्गत हमने पिछली कक्षा में स्वर के बारे में विस्तृत जानकारी पढ़ी थी। आज हम पढ़ेंगे व्यंजन। व्यंजन क से लेके ह तक ये सभी व्यंजन हैं। हिंदी में तैतीस व्यंजन होते हैं, क से ह तक। इनके अतिरिक्त टवर के कुछ और व्यंजन है, ड और ढ। आगत ध्वनियाँ है ज, फ। संयुक्त व्यंजन है क्ष, त्र, ज्ञ और श। सभी व्यंजन बिना स्वर के होते हैं। अस्वर के मिलने से इनका रूप बदल जाता है। उदाहरण देखते हैं, जैसे क जमा अ। जब हम क का उच्चारण करते हैं तो क के साथ अ का स्वर भी निकलता है। इसका अर्थ है कि क के साथ अ स्वर जुड़ा हुआ रहता है। उसी प्रकार च जमा अ, च, त त जमा अ, त, प प जमा अ, प, यानी सभी व्यंजनों के साथ अस्वर मिलाने से, अस्वर को के जोड़ने से उसमें एक विशेष परिवर्तन होता है। अब हम परिभाषा देखते हैं व्यंजन की। जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वर की सहायता लेनी पड़ती है, वे व्यंजन कहलाते हैं। ड और ढ, ये हिंदी में ट वर्ग के दो अतिरिक्त व्यंजन हैं। इनसे कोई शब्द शुरू नहीं होता है। ये शब्द के बीच या अंत में आते हैं। इनसे बने कुछ शब्द हैं लड़की, सड़क, जड़, कचौड़ी, पढ़ना, चढ़ना, सीढ़ी, बाट आदि। ऐसे ही आगत शब्द हैं, आगत ध्वनियाँ हैं ज और फ। ये हिंदी में अरबी भाषा से आई ध्वनियाँ हैं। अरबी और फारसी भाषा से आई ध्वनियाँ हैं। इनका प्रयोग उर्दू भाषा से आए शब्दों में किया जाता है। उर्दू भाषा से आए कुछ शब्द हैं जमाना, इंतजार, कागज, फर्क, खुफिया, बर्फ। अब है संयुक्त व्यंजन क्ष, त्र, ज और श।
ये दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं। क्ष, क जमा श, क्ष। इससे शब्द हैं रक्षा, दक्षिण, क्षण, परीक्षा। त्र, त जमा र से त्र बना शब्द है पत्र, नेत्र, पत्रिका, त्रिकोण। य, ज जमा य से बना यज्ञ, ज्ञानी, विज्ञान, अज्ञानी। लेकिन हम इसको अक्षर पढ़ते हैं यज्ञ, ज्ञानी, विज्ञान, अज्ञानी। श श जमा र से श बना शब्द है आश्रम, श्रमिक, आश्रय और श्रेय। जब र स्वर जब र स्वर सहित होता है, तब वह पूरा लिखा जाता है। उदाहरण के लिए रजनीगंधा, भारत, अमीर। जब र स्वर सहित होता है, जब र स्वर सहित होता है, तब वह पूरा लिखा जाता है। जब र स्वर सहित और उससे पहले आया व्यंजन स्वर रहित होता है, तब र उस स्वर रहित व्यंजन के नीचे इस प्रकार से र के रूप में लगाया जाता है। उदाहरण के लिए क्रम, नम्र, क्रोध। इस नियम को एक बार दोबारा पढ़ते हैं फिर से। जब र स्वर सहित, यानी पूरी र स्वर सहित और उससे पहले आया व्यंजन स्वर रहित होता है, तब र उस स्वर रहित व्यंजन के नीचे इस प्रकार र के रूप में लगाया जाता है, जैसे क्रम, नम्र, क्रोध। रा का प्रयोग एक और नियम देखते हैं। जब र स्वर रहित और उसके बाद आने वाला व्यंजन स्वर सहित होता है, तब रा बाद वाले व्यंजन के ऊपर रेफ के रूप में लगाया जाता है। उदाहरण के लिए कार्य, अर्थ, समर्थ। एक और नियम है, ट या ड व्यंजनों के बाद जब स्वर रहित र आता है, ट या ड व्यंजनों के बाद जब स्वर रहित र आता है, तब र व्यंजन ट और ड के नीचे इस प्रकार से ट्र के रूप में लगाया जाता है। उदाहरण के लिए ट्रैक्टर, राष्ट्रीय, petrol, metro, drum, drama, driver. इसी प्रकार से आप कुछ और शब्दों के उदाहरण भी अपनी किताब में देख सकते हैं। अगला है संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर को व्यंजन गुच्छ भी कहते हैं। संयुक्ताक्षर दो या तीन व्यंजनों के मेल से बनते हैं, इन्हें व्यंजन गुच्छ भी कहा जाता है। इनमें पहला या दूसरा व्यंजन स्वर रहित और दूसरा या तीसरा व्यंजन स्वर सहित होता है। संयुक्ताक्षर से बने शब्दों के उदाहरण हैं त्योहार, गड्ढा, सच्चा, पक्का, स्वास्थ्य।
संयुक्ताक्षर से बने व्यंजनों के उदाहरण देखते हैं। स्वर रहित क, स्वर सहित क। संयुक्ताक्षर बना आधी का और पूरी का से शब्द बना मुक्का, पक्का। ऐसे ही ज आधा और ज पूरा। आधा जा और पूरा जा मिलाकर शब्द बनता है लज्जा, छज्जा, लज्जा। फिर है ट, आधी ट और पूरी ट से शब्द बना लट्टू, मिट्टी। त आधी है, इसके नीचे हलंत लगा हुआ है, इसमें स्वर नहीं है और यह है स्वर सहित, इसमें स्वर है, ये पूरी त है। तो आधी त और पूरी ता से बना पत्ता, गत्ता। प आधी और पूरी पा है, आधी पा और पूरी पा से शब्द बना चप्पू, ठप्पा। इस प्रकार से संयुक्त व्यंजन के शब्द बनते हैं। बच्चों, आपने इस पाठ को अच्छे से पढ़ना है और उसके बाद आपको इसको अपनी नोटबुक में लिखना है। धन्यवाद।